हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप सभी लोग का welcome है आपके और हमारे यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आयुष्मान कार्ड के बारे में। तो दोस्तों आयुष्मान कार्ड का एक नया पोर्टल को लॉन्च किया गया है, जिसमें कि दोस्तों अब आप लोग नया आयुष्मान कार्ड बना सकते हो, आयुष्मान कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो और किसी भी व्यक्ति का आयुष्मान कार्ड लिस्ट में नाम को ऐड कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आयुष्मान कार्ड के नए पोर्टल के माध्यम से आप सभी लोग किस प्रकार से नया आयुष्मान कार्ड बनाओगे, किस प्रकार से आप सभी लोग अपना आयुष्मान कार्ड को डाउनलोड करोगे और किस प्रकार से आप सभी लोग किसी भी व्यक्ति का आयुष्मान कार्ड लिस्ट में नाम को ऐड करोगे। तो चलिए दोस्तों, इस कमाल के वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, आप सभी लोग को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में beneficiary dot N H A dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिलेगा, डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आओगे। ये दोस्तों आयुष्मान कार्ड की तरफ से एक न्यू पोर्टल को जारी किया गया है, जिसमें कि दोस्तों अब जितने भी व्यक्ति हैं वो घर बैठे अब अपना नया आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं, आयुष्मान कार्ड में अपना नाम को ऐड कर सकते हैं, किसी भी व्यक्ति का आयुष्मान कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। ये तीन जो सर्विस है अब सभी व्यक्ति खुद से कर सकते हैं। तो तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है R U B A beneficiary और यहाँ पे दिया हुआ है कि आप अपने मोबाइल नंबर के थ्रू आप सभी लोग अपने आयुष्मान कार्ड की सारे सर्विसेज को घर बैठे कर सकते हो, जिसके लिए यहाँ पे दो ऑप्शंस दिए गए हैं, लॉगिन अस में बेनिफिशरी का और ऑपरेटर का। तो अगर आप सभी लोग एक कॉमन सर्विस सेंटर संचालक वाले हो तो ऑपरेटर के ऑप्शन पे टिक कीजिएगा और अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। बट अगर आप सभी लोग एक इंडिविजुअल व्यक्ति हो, सिर्फ अपना और अपने फैमिली का आयुष्मान कार्ड बनाना चाहते हो तो बेनिफिशरी के ऑप्शन पे टिक कीजिएगा। यहाँ पे आप सभी लोग अपना मोबाइल नंबर डालिएगा और वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। बाद आप लोग के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी को यहाँ पे डालोगे, कैप्चा जो दिया गया है उसको यहाँ पे डालोगे और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। इसके बाद यहाँ पे आप सभी लोग का डैशबोर्ड कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का डैशबोर्ड है। यहाँ से आप सभी लोग को स्कीम्स के ऑप्शन पे आओगे तो एक ही स्कीम्स मिलेगा आयुष्मान कार्ड बनाने का, तो आप इस पर टिक कीजिएगा। यहाँ से आप सभी लोग को अपने स्टेट का सिलेक्शन करना है। अभी फिलहाल दोस्तों ये पोर्टल नहीं है तो कुछ ही स्टेट को अभी फिलहाल यहाँ पे ऐड किया गया है, तो आप सभी लोग अपने स्टेट को यहाँ पे चूज करना। अब यहाँ पे आप सभी लोग को अपने डिस्ट्रिक्ट को चूज करना है, ठीक है दोस्तों। सर्च बाय के ऑप्शन पे आओगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। अगर दोस्तों आप सभी लोग के पास राशन कार्ड है तो आप अपने फैमिली आईडी के थ्रू अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हो। अगर आप सभी लोग का सिर्फ आधार कार्ड है तो अपने आधार कार्ड नंबर से ही अपना आयुष्मान कार्ड को बना सकते हो। दोस्तों अगर आप लोग का आयुष्मान भारत लिस्ट में नाम है तो भी दोस्तों आप सभी लोग अपने आयुष्मान कार्ड को बना सकते हो। तो एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे फैमिली आईडी चूज कर लेता हूँ, राशन कार्ड नंबर के थ्रू बनाना चाहता हूँ। आप चाहो तो दोस्तों सिर्फ आधार कार्ड नंबर चूज करोगे, यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डालोगे कस्टमर का और सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। आप सब लोग देख सकते हो मैंने राशन कार्ड के थ्रू आयुष्मान कार्ड बनाने का कोशिश किया है। आप चाहो तो आधार कार्ड के थ्रू भी अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हो। तो राशन कार्ड में जितने भी फैमिली मेंबर का नाम है सारे फैमिली की डिटेल्स यहाँ पे ओपन हो चुकी है।
और इनके फैमिली में दोस्तों किसी भी व्यक्ति का आयुष्मान कार्ड अभी तक नहीं बना हुआ है। तो आप लोग यहाँ पे चेक करोगे not generated का ऑप्शन आ रहा है। अगर यहाँ पे अप्रूव का ऑप्शन आएगा तभी जाके आप लोग का आयुष्मान कार्ड बना हुआ है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। बट इस केस में इसका आयुष्मान कार्ड नहीं बना हुआ है। आयुष्मान कार्ड बनाना बहुत आसान है। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है एक्शन का और एक्शन के साइड में ई के वाई सी का ऑप्शन दिया गया है। तो आप जिस भी व्यक्ति का आयुष्मान कार्ड बनाना चाहते हो ई के वाई सी के ऑप्शन पे क्लिक कर दें, उनका आधार कार्ड का नंबर ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है। अब वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों उनके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसमें ओ टी पी सेंड किया जाता है। उस ओ टी पी को आप सभी लोग यहाँ पे डालोगे और ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आप लोग का ई के वाई सी कंप्लीट हो जाएगा। ई के वाई सी कंप्लीट होने के लगभग दोस्तों चौबीस घंटे या दो या तीन दिनों का टाइम लगता है आप लोग का कार्ड को अप्रूवल होने में। में एक बार दोस्तों अप्रूवल हो जाता है तो बहुत ही आसानी से आप अपने कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। कार्ड को डाउनलोड करना भी बहुत आसान है। सिंपल से यहाँ पे स्टेट को चूज करना, अपना ही डिस्ट्रिक्ट को चूज करना। यहाँ से दोस्तों आप सब लोग अपने चाहो तो यहाँ पे आधार कार्ड चूज कर सकते हो, आप अपना आधार कार्ड नंबर डाल सकते हो। चाहते हो कि आप लोग के एरिया में या आप लोग के विलेज में जितने भी व्यक्तियों का आयुष्मान कार्ड बना हुआ है, अप्रूव हुआ है, अगर आप उसका आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करना चाहते हो या खुद का भी आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे लोकेशन दिया गया है। तो अगर आप सब लोग शहरी एरिया से बिलोंग करते हो तो अर्बन के ऑप्शन पे चूज कीजिए, अन्यथा रूरल के ऑप्शन पे चूज करना है। अब यहाँ से आप सब लोग अपने डिस्ट्रिक्ट को चूज करना और यहाँ से आप सब लोग अपना विलेज को चूज करना और सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। आप लोग के विलेज में जिन जिन व्यक्तियों का आयुष्मान कार्ड बना हुआ है और जिन जिन व्यक्तियों का Ayushman card e K Y C complete हो चुका है और जिन जिन व्यक्तियों का आयुष्मान कार्ड जनरेट हो चुका है उन सभी लोगों का डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे देख सकते हो कार्ड स्टेटस में अप्रूव दिख रहा है और ई के वाई सी भी वेरीफाइड दिख रहा है। अब कार्ड को डाउनलोड करना बहुत सिंपल है। अब यहाँ पे एक्शन के ऑप्शन पे आओगे, डाउनलोड कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, आप एक बार इस पे क्लिक करना। अब फिर से दोस्तों आधार कार्ड का ऑप्शन आएगा, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना और अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना। उन लोगों के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी को सेंड किया जाएगा, उस ओ टी पी को फिर से यहाँ पे डालना है और ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप लोग के फैमिली में जितने भी व्यक्ति हैं सभी व्यक्तियों की लिस्ट ओपन हो जाएगी। जिन जिन लोगों का कार्ड अप्रूवल हो चुका है उन लोगों का दोस्तों आप क्लिक कर देना जिसका भी कार्ड डाउनलोड करना चाहते हो। यहाँ पे आप सभी लोग देखोगे कि आप लोग का जो कार्ड है वो आ जाएगा। अब यहाँ पे ऑप्शन मिलता है डाउनलोड का, तो डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों इसी पोर्टल पे आओगे तो न्यू ऑप्शन ऐड किया गया है, ऐड फैमिली मेंबर। अगर आप सभी लोग को किसी भी आयुष्मान कार्ड में नाम को ऐड करवाना है तो यहाँ पे आप सभी लोग ऐड बहुत ही सिंपल तरीके से कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों जिस भी व्यक्ति का आप सभी लोग ऐड करवाना चाहते हो उनका दोस्तों आधार कार्ड होना चाहिए और उनके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, जिसके लिए दोस्तों आप सभी लोग यहाँ पे आधार ओ टी पी के ऑप्शन पे चूज करोगे। जैसा कि मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों उस व्यक्ति का आधार कार्ड नंबर डाल देना है और यहाँ पे वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करके उनके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसमें ओ टी पी आएगा और ओ टी पी को वेरीफाई करके आप बहुत ही आसानी से ऐड फैमिली मेंबर कर सकते हो।
तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, इस नए पोर्टल के माध्यम से कुछ इस प्रकार से आप सभी लोग अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हो, अपने आयुष्मान कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो और अपने आयुष्मान कार्ड में किसी भी व्यक्ति को ऐड कर सकते हो। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, अपने सारे दोस्तों को शेयर कर देना। मैं मिलता हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।